Rivot Motors की तरफ से Rivot NX 100 इसके बारे में यार अपडेट के बारे में बताओ कि यार लॉन्च इवेंट कब तक होने वाला है, क्योंकि यार इस electric scooter में सबसे ज्यादा Range मिल जाती है, 280 किलोमीटर की Range इस electric scooter में है। रिमूवेबल बैटरी पैक है, काफी यूनिक फीचर्स जो कि किसी भी electric scooter में इंडियन मार्केट में नहीं होने वाले है। इसीलिए यार काफी कस्टमर इस electric scooter के ऊपर अट्रैक्टिव हो रहे हैं एंड काफी दिन से जो इनकी तरफ से अपडेट नहीं आया है। तो अगर आप भी इस electric scooter का वेट करें तो आज का इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना, क्योंकि हमने काफी ईमेल्स वगैरह जो है इनको भेजा है, उसके बाद रिप्लाई हमें मिला है कि ऑलमोस्ट देर यहाँ पर ये कंप्लीट हो चुका है। जी हाँ गाइज, आपको जल्दी इनकी तरफ से लॉन्चिंग इवेंट का इनविटेशन कार्ड या सोशल मीडिया पर जो है आपको ऑफिशियली अपडेट देखने को मिल सकता है। अराउंडली एक महीने के अराउंड आपको इसका अपडेट देखने को मिलेगा, क्योंकि आप स्क्रीनशॉट में देख सकते हो उन्होंने बोला है कि जल्दी हम यहाँ पर जो है इवेंट रखने वाले, हमारा काम जो है प्रोसेस जो है नेक्स्ट प्रोसेस इनकी स्टार्ट हो चुकी है। सबसे पहले यार इस electric scooter के लिए रुकना क्यों है इसके ऊपर बात करते हैं, क्योंकि यार Rivot Motors का जो NX 100 electric scooter होने वाला है, डेफिनेटली आप सभी को पता होगा फीचर्स के मामले में तो आपको बहुत ही अच्छे लेवल तक फीचर्स मिल जाते हैं। सिक्स किलोवाट की आपको मोटर देखने को मिल जाती है गाइस। जी हाँ गाइस, सिक्स किलोवाट की मोटर है, मतलब पावर में आपको कोई भी इशू देखने को नहीं मिलने वाला है। Range 280Km की है, फास्ट चार्जिंग देखने को मिलने वाला है एंड प्लस आपको जो इसमें एल एफ ई बैटरी यूज की है जो कि पांच साल से लेकर जो सात साल तक तो आपको आराम से चलने वाले, आप कैसे भी इस electric scooter को चलाओ। एंड रिमूवेबल बैटरी पैक होने वाली है जो कि यार आप सभी के लिए जो स्वैप टेक्नोलॉजी नेटवर्क है जो इंडियन मार्केट में न्यू आ रहा है तो वो भी आपको इस electric scooter में देखने को मिल सकता है। एंड प्राइसिंग की बात करें तो प्राइसिंग भी बेस्ट रहने वाली है, जो कि इंडियन मार्केट में काफी प्लेयर आ रहे हैं तो सभी के प्राइस जो अच्छी होनी चाहिए, तब जाकर इंडियन मार्केट में जो है काफी ब्रांड जो चल पाते हैं। इसीलिए यार प्राइसिंग का तो आप टेंशन ही ना लो, फीचर्स भी भर भर के फीचर्स मिलेंगे एंड काफी अच्छी बैटरी लाइफ देखने को मिलने वाली है। और भी कई सारे पॉइंट गाइज इस electric scooter में है जो कि ऑलरेडी हमने काफी वीडियोस बनाए हैं एंड जो simple one electric scooter आने वाली है उसको तो भी ये टक्कर दे सकती है, बट मेनली यार प्राइसिंग ही कितनी होती है दोनों electric scooter की, ये इंपॉर्टेंट है, क्योंकि simple one की भी प्राइस अनाउंसमेंट होने वाले न्यू इवेंट में, तो तब जाकर इन दोनों का जब लॉन्च इवेंट पूरा कंप्लीट होगा तब जाकर हम बोल सकते हैं यार कि दोनों में से कौन सी बेस्ट हो सकती है। बट यार आपको क्या लगता है इन दोनों electric scooter के बारे में, कमेंट सेक्शन में आकर जरूर से जरूर बताइए। और डेफिनेटली यार इस electric scooter की प्राइस क्या रह सकती है वो भी यार कमेंट सेक्शन में आकर जरूर से जरूर बताइए। और गाइज electric scooter की लेटेस्ट New Update देखना है तो फटाफट से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि आपको यहाँ पर जो कुछ डेफिनेटली अलग देखने को मिल जाता है।